हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल आज हम आपको बताने जा रहे हैं जो हम कुमिन सीट्स लेते हैं बजा से मार्किट से पर्चेस करते हैं और इनको हम किसी एटाइट कंटेनर में स्टोर करके रखते हैं तो यह 15-20 दिन के बाद यह कुछ यह सीले सीले से ह करदा अनको कर ऐए कि यह से बालत जाते हैं जह एक जरबऑने लगते हैं तो यह मतलब यह झीरा खराब होने लगा है तो हमारेいつ खराब ना हों इसके लिए करना क्या है यज़ए माइक्र वेय तो आपको इनमें माइक्रो aby विख कर लेना है माइक्रो यूवेत करे लेना है प्रटा भी इसे कितने मिनट जो है रोस्ट करना वह भी हम आपको बताएंगे माइक्रोवेव टोप कर देंगे अब माइक्रोवेव के डोर को अपन करके यह हम सारे कुमें सीट एक माइक्रोवेव से फामें प्लेट लेनी है और उसके यह सारे हमें इस तरह से डाल देने हैं इभल हमाने इन टो इंद शेटकने गए णो में जर्ट आ यह उस्तिंद पमें आपके जब क्रेक्स के में आवाज आने लगे जब तक जब तक आंने जब तक आम जब तक हम इने ज्वह रोष्ट करना है तो यह विदिं टू टू मिनट में यह रोष्ट हो जाते है तो चली स्टार्ट कर देते हैं तो फ्रेंट्स ऐसा करने से होगा क्या कि आपका जो कुमिन सीट्स है वो खराब नहीं होगा उसमें गुच्चे नहीं पड़ेंगे और आप उसे किसी भी अपने जो है रैस्पी में रायते विगारा में दही में भी उसको क्रेश करके यूज कर सकते है तो फ्रेंट्स इस तरह से जीरे को रोष्ट करके रखने से बहुत ही बैनेफिट्स होते हैं और आप जीरे को काफी टैम तक जो है प्रिजर्व करके रख सकते हैं और उसे यूज भी करते रहेंगे आप उसमें कोई इंसर्ट या कीड़ा पढ़ने का भी डर नहीं रहता है वन मिनट हो गया है डोर को ओपन करके एक बार हम इनको इस तरह से कर देंगे ताके अच्छे से इनका मैश्यराइजर जो है रिमोव हो जाए यह देखिए अभी हलके हलके से थोड़े से बढ़िया होने लगे हैं जैसे सीले सीले थे अब यह थोड़े हाड होने लगे हैं फ प्रेंट्स टू मिनट्स हो गए है एक बार दोर को ओपन करके इनको अच्छे से ऐसे चला देंगे कि अच्छे से मुष्य रिमोव हो गया है तो अगर आप इनको बिल्कुल ऐसे ही जो है बस खाली इंसेटस से बचाने के लिए आप इनको रोश्ट करना चाहते हैं तो बस इस तना ही टू मिनट्स के लिए तरह तरह बार दो आए तो अब यह दो करते हैं तोos फ्रांट्स तरी मिन्ट मिनित हो गया है अब दो चुनाम इस फ्रैंड्स है विदिन फॉर मिनट्स यह अब हमारे थोड़े से अच्छे से हलके गोल्डन ब्रान होने लगे हैं और इनमें से हलकी महका रही है काफी अच्छी और इनके अंदर से हलके से चटकने की आवाजे भी आ रही हैं आप देख सकते हैं अब हम इनको जो है माइक्रोवेव से निकाल कम या ज्यादा टैमर को कर सकते हैं मैंने इनने फॉर मिनट्स ही माइक्रोवेव किया है चलिए डोर को ओपन कर लेते हैं यह देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छे से इसमें दुआं उट रहा है महक आ रही है और बढ़िया से यह रोस्त हो गया अब यह विदिन फॉर अच्छे से रोस्त करें तो फ्रेंड्स अगर आपको यह मेरा है पसंद आये हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शे सब्सक्राइब करना ना भूले अब फ्रेंड्स इनने क्या करना है इन्हें फ़रता बिल्कुल ठंडा कर लेना है अभी इनको गरम गरम जो है यह टाइट हो जाए और तब आप इनको एटाइट कंटेनर में भरके रखें और अपना डेली रैस्पी में भी आप इने यूज कर सकते हैं थैंक्स वोची